तो आप लोगो जो मैं WBCS का करवा रहा हूं monthly wise तो यह आप लोग का मार्च मंत का है अभी शार्ण ना बज़े आप लोग को वीडिया पैने प्रवाइट करवा दिया था अब यह क्या है आप लोगा करेंट एफर्स का यह वीडियो प्रवाइट कर दूँगा अलावन सारे 10 उसके पहले रिकॉर्ड हो जाएगा तो जो लोग फ्रेंस पहले स्टार्ट करते हैं आप ज्यादा कुछ ने बहुत नहीं है अभी अगर नाम पुछेंगे तो अभी कौन है अनुप चंद्रा पांडे जी है ठीक है अनुप चंद्रा पांडे है और राजीव कुमार है यह दोनों है अब यहां पर क्या इलेक्शन कमिशन को लेके बहुत लोगा डाउट रहता है तो यहां पर मैं आप लोगो ग्लियर कर दूँ क्या है इलेक्शन कमिशन में आप लोग के टोटल तीन मेंबर होते हैं तीन मेंबर कैसे डिवाइड होते हैं एक होता है चीफ कमिशनर होता है और दो लोग जो होते हैं चीफ इलेक्शन कमिशनर को सपोर्ट करने के लिए स्रिफ इलेक्शन कमिशनर होते हैं तो वही अभी अगर वर्तमान में बोलेंगे तो वो कान हो जाएगा आप लोगा अनुप चंद्र पांडे जी हो जाएंगे और राजिव कुमार जी हो जाएंगे बट यह आप लोगा जैनुरी फेवरी का टाइम पर उमेश सिंहा जी थे ठीक है तो यह आप लोग थोर से देख लीजिएगा यहाँ पर confusion ना हो इसलिए आप लोगा अच्छी तरह से explain करके मैंने बता दिया है देन नेक्स्ट है आप लोगा second speaker of the house यानि कि जो जो ही बेड़े नंग कैमला है इसका नया वो आप लोगा house बना तो उसमें USA में speaker आप लोगा है लैंसी पेलोसी है देन नेक्स्ट है जर्नरलिस्ट जो थे श्री तरुलापत्ति कुतुमबा इनका निधन हो गया है इंटर्नेशनल सोलर एलाइंस यह कहां पर है यह गुरुब्रम हर्याना में थीक है तो यहां पर अब इसके डारेक्टर जर्नरल अभी latest बने है कौन बने है अजे मातुर जी बने है अब यह इंटर्नेशनल सोलर एलाइंस का जो लेटेस्ट अभी नया एड हुआ जो कंट्र इंटर्नेशनल सोलर एलाइंस स्टार्ट किया था इंडिया और फ्रांस ने मिलके स्टार्ट किया था इसको सबसे पहले स्टार्ट किया था फ्रांस के पैरिस से सहर में स्टार्स किया गया था ठीक है त्ट इनक्स्त अब लोगा 5th number Head of Google Clouds in Asia Pacific कौन है करन बाजवा है जैसे क कुछ इंडियन्स हैं जो लोग हाई मतलब उचे-उचे पोस्ट में है इन सब को आप लोगो थोड़ से याद करके अगिना पड़ेगा यहां से क्वेश्चन आ रहता है दूसरे कंट्री के जो प्राइम इसका कौन है अभी पी के पुरवार जी है ठीक है दे नेक्स्ट हाई कमिस्टर यान कि आप लोग अंबसेटर बहुत रहता हो दूथ राष्ट्रे दूथ मालावी में इंडिया के तरफ से कौन है अभी एस गोपाला कृष्णन जी है दे नेक्स्ट चियर पर्शन आफ रूख इस प्रिंटर है एक आसाम से ब्लाउं करती है और इस इनको ही क्या हो आसाम गवर्मेंट ने डीएसपी पाइंट किया है डीएसपी मतलब प्रिंटर्टि अटेन अकुनिक जो आप लोग व्यसबांगाल का ड्रोलु वी सी एसेच में धोगे एक्जाम में आप लोगोगा जो ग्रुप बी वाला पोस्ट धैThis बेंगाल आप लोगों हीमादास का एक निकनेम भी है वो क्या है धिंग एक्सप्रेस इनको बोलाता है क्योंकि जकार्त में तो 2018 में जो आप लोगों का एशिंग गिम्स वा था उसमें इन्होंने जो जो स्प्रिंट हुआता चार सु मेटर में उसमें उन्होंने नेशनल रोपर टोड़ा था ठीक है तो वही चीज है आप लोगा इमादास को धिंग एक्सप्रेस बोला दाता है ते नेक्स्ट 14 चीफ डिरेक्टर जनरल ऑफ आल इंडिया रेडियो नियूज जो होता है उसके अ एक गवर्णिंग बड़ी है उसमेंसे यह है तो इंटर्नेशल कोर्ट ऑपट जस्टिस जो को हम लोग बोलता है यह दाहे नीदर लाइंस में है तो इसके जो अभी चीफ प्रॉसीजिटर यान की जिसको हम लोग इंडिया में सुप्रिम कोट के चीफ जस्टिस आफ इंडि किये गया है और यह कांसी कंट्री से बिलोंग करता है यह ब्रिटिस से बिलोंग करता है तो अभी वर्तमान में यह कौन है हर्स चाहन है नेशनल सिद्राइब्स कमिशन के किसको बना है दिविका पादकोर को बना है इंडियन रिल्वे है थर्टीन एवार्ड इन्हों ने तीरा और जीते हैं इन थ्री प्रेस्टीजियस केटेगरी अफ नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन एवार्ड बिस यह उतना इंपॉर्टन है जो इंपॉर्टन है मैं अच्छी प्रवासिय भारते दिवस जो आप लोग का होता है उसमें प्रवासिय भारते सम्मान ये वाट किसको दिया गया है मुकेश अगी जी को दिया गया अब प्रवासिय भारते दिवस का पालन किया जाता है आप लोग का 9th of January में पालन किया जाता है क्यों है ये डेट क्योंकि 19 2015 में 9th of January में ही गांदी जी इंडिया रिटन आया से साउथ अफरिका से तो उसी दिन से हम लोग क्या पालन करते हैं से इंडिया का साथ पंद्व इभूशिन इस तयम इस बार दिया गया रहां घृत्व में ही इनकी 16 जन्मिर के एक दिन फेले 35 granting को से है जब्सक्राइब करूए लुग तो यह इस बार किसको दिया गया है साथ लोग को आप लोगो नाम के रखने पड़ेगा क्योंकि यह से वंसे कुश्चन पस जाते हैं तो नेक्स यहां भी क्या है सीन्जो अवे जो जपान के प्राइम मिनिस्टर है तो उनको दिया गया है यह आर्ट्स के लिए बिलोग करते है तो ऐसे कि आप लोग कोशन आ जाएगा किसको दिया गया है इस बार तो किसको दिया गया है । यह किसको दिया गया है चित्रा सुधरम को दिया गया है इन्होंने किसको दिया है प्रितिपाल सिंग को दिया है तो वही एलोन मुक्स ने ये पैसा रिकमेंड एजे प्राइज मने इन्होंने पता है अनोन्स किया है तो नेक्स्ट है बस सर्विस प्रोवाइदर ऑफ दे इयर इस बार किसको मिला है कौन से बैंक को यूडियन बैंक ऑफ इंडिया को मिला है ठीक है और उनको ही और एक चीज क्या मिले Excellent in Learning and Development ये उनको ही मिला है Then next है 10th question प्रभा वर्मा ठीक है प्रभा वर्मा को क्या मिला है महाकावी कंचन नंबियार अवाड ये मले अलम लेटरेजर के लिए उनको मिला है प्रभा वर्मा जी को Then next है Wildlife Crime Control Bureau WCCB जो है इनको क्या मिला है Asia Enforcement Award 2020 का इनको UNEP के तरब से दिया गया है ऐसे उस लेते हैं UNEP के तरब से ASIA Environmental Enforcement Award किस को दिया गया है या कौन से Organization को दिया गया है Organization का नाम होगा Wildlife Crime Control Bureau हो जाएगा ठीक है यह अब लोगा correct हो जाएगा Then next है दादा साहिब पाल के अवाड आदा साहिब आदा से पाल के अवाड इस साल का किस को दिया गया है Rajnikaant को अभी हाँ पर बहुत लोग कंफुजन खाएंगे तरफ पिर Amita Pachan को कफ दिया गया है Amita Pachan को इसके पहले बार दिया गया है 2000 तो यहाँ पर बेस्ट एक्टर आड़ड किस को मिला है यानि कि Best Actor Female में जिसको अमलग Best Actors भी बोलते हैं तो आप लोग का राज दिबी का बादो को मिला है चपाक मोवी के लिए and Best Actress जो है वो आकसे कुमार को लक्समी बम के लिए मिला है The next is Schemes and Launches Schemes and Launches में क्या है जस्ट कौन से स्टेट ने कौन सा स्कीम लांच किया यह सब आप लोको जानना है तो किसान परसल राहत यूजना यह जहरकन ने लांच किया है The next is Fright Business Development Portal यह Ministry of Railways ने लांच किया है एक पौधा सपोशित बद बेटी के नाम यह राजस्तान गवर्वर्मेंट टे लांच किया है यह सब लग पढ़ लीजिएगा जैसा कि आपना को फुरसा अलग टाइफ का जो स्कीम होते है ना वो सम्कीम सापनों को कोश्चन पूस लिया जाता है then next free bus service start किया है किसने आसाम गवर्वर्मेट ने किस के लिए यह सर्विस start किया है वोमेंन्स और senior citizens के लिए और जो ये चीज start किया है इस scheme का क्या नम है यह scheme का नम है ब्राह्मन सारथी है इस scheme का नम ठीक है असम गवर्मेंट ने यह स्टार्ट किया है then next है one school one IAS यह scheme जो लॉंज किया गया किसने के लोग के गवर्नर जो अभी है आरिख मोहमद खान ने यह लॉंज किया है जैए तर्ट रडटे जो एक्स्पेंडेवल एक्सपेंड़ेटी मॉडियू बीम जी को आम लोग बोलते ही एक इस पेस से रिलेटेट है एस्पेसक तेल्सको आप लोगा जोगत आप लोगा जितना भी सब कर इन सबसे रिलेटेट है यहां थो अप लिंडु शागर। यह लं जा सकता है वो 74% पैसे लगाया जा सकता है यांकि अगर किसी ने मार लीजिए 50% से जादा शेर स्खड़िद ले है तो वही उस कंपनी का मालिक हो जाता है तो अब यहां पर कोश्चिन आता है FDI का मतलब क्या है FDI का मतलब है foreign direct investment अब वो लोग कितना भी आप लोगा इन्वेस्ट कर सकते हैं 74% तक इन्वेस्ट कर सकते हैं वही चीज़ यहां पर पताया गया है FDI लिमिट तो कितना प्रोपोज किया गया इंसॉरेंस कंपनीज की तो वह 74% recommend किया गया है तो वह 74% recommend किया गय एक जस्ट एप्ली क्या किया है एक अप्लिकेशन किया है कि हाँ यह एक नया एक अपॉड़ांजी है तो यही चीज़ इन्वेस्ट का है यह करना टागा में बैरना जा रहा है वह हमें question क्या मनता है flower processing center में करेंगे क्या जैसे आप लोगों पूराने जो फूल होते जो बिखते नहीं है वो सब क्या हो जाते बिख दिये जाते है तो उसी चीज़ को यह extract करके क्या colors निकालेंगे तेल निकालेंगे जो important important चीज़ ह है वो सब कुछ करेंगे then next है महमता बेनर जी ने एक माँ scheme launch किया यही आप लोग का क्या वोट से पहले launch किया था तो यह क्या है पांच रुपे के में आप लोगों जो फूल प्लेट आप लोगों खाना दिया जाएगा तो यही है आप लोगों का माँ scheme किस ने launch किया वेस ब सब्सक्या यह अपर फिक मार देता हूं तो फिक है है इंडिया स्टॉम रिशर्च सेंटर यह कहां पर मीडि जारा है यह ओरी Krieणा यूसरा में कि इस बेंगलाहन ollisag को। Фार्ल वाठल के चला दाधा है तो यह आप लोग का बना जा है फ्रस्ट। स्टॉ इससेंटर बनाई जा रहा हुआ है ओडी सकते नेस्ट है धर्मस स तंतरता विय्ट दोहजार भीस यह किस विसे करा रहा हुई किस आप लोग बनाया गया है यह हिमाचल प्रदिस में बनाया गया है यह भी आपको इसे इंपोर्टन होता है जो अनकॉमन कोश्चन्स है ना MCQ बेस्ट पड़ो या वन लाइनर पड़ो जो अनकॉमन कोश्चन है वही सब चीज आप लोगो का WVCS में पूछ लिया जाता है डेन नेक्स्ट है यह लैटल हाइंड्रो पावर प्रोजेक्ट यह कौन से रिवर के उपर है बनाये गया है चेनाव रिवर के उपर या आप लोग का यह है क्या चीज कोची में लोरो ये एक गैस पाइप है ठीक है तो ये कितना बड़ा है ये 450 मिटर केलो मिटर बड़ा है ये नेक्स है पियम मोदी लेट ता फांडेशन स्टोन फर लाइट हाउस प्रोजेक्ट इन 6 स्टेट्स फ्लेक्ट ऑफ बूस्त रूरल बैंकिंग ये च्छतीस गड़ में बूस्त के जा रहा है ठीक है तो यहां पर क्या है अपनों का ये नेजर फ्रेंडली है और ये नेजर को कहीं भी होचा के नहीं बनाएगा है तो वही किया है खादी प्रक्रतिक पेंट किसने डेवलप किया है कि ये भी आई सी नहीं जाने की खादी विरेज इंडेस्ट्रीज कॉपरेशन लिमिटेट का ये अब लोगा फिल फॉर्म है अब ये लोग क्या करेंगे तिरासी तेजस फाइटर जेट्स खरी देंगे पंजाब है जिसाइट एंटार स्टेट एज कंट्रोल एरिया ये उन्होंने कंट्रोल एरिया इनको गोशित कर दिया है देन नेक्स्ट है यह नैंटीन क्वेशन यहां भी क्या बोला है फोर लेन थाल जेत सीला जेत रंच रेल्वेब ओवर बिज्ज जो भी है तो उसे पढ़ने में प्रॉब्ले हो रहा है तो यह ओवर बिज कहां पर अपनों को बना जा रहा है एहम्दवाद में बना जाते है बराब कहां पर गुजरात में तर नेक्स्ट है डी के जो सी है फ्लेट अफ लेक्रिक बस इन अंदवान एं निकोबर अब अंदवान निकोबर में भी आप लोगो क्या हो गया है लेक्टिक बसे इन अगरेट हो चुके हैं तर नेक्स्ट है सदेन फ्लोड इन रिशिगंग यह कहां पर है चामओलड के उत्रहां में है अब यहां पर इसको च्छन का से ऩज égal वेली कहां पर तो उसको हम लोग क्या बोलता है तो यह चीज क्या करते हैं उन्हों ने हटा दिया है और यह लोग टैक्स नहीं देंगे ठीक है दनेक्स प्रेशिडेंट और सेंट्रल एफ्रिकान रिपब्लिक इसका प्रेशिडेंट कौन है फॉस्टिन और के तोदेरा यह है दन पॉइला यह स्पुरिंग फैस्टिवल किस ने लाँज किया है यह किस ने सरेवर डिया है बउगर दीज किया है फिर नेच्स नेगरेंसनल दैक्वागोर supporting गि यह प्रीक वीजित कि मनेट उंडल प्राट आजिअट नेगे का यजर्वीन गाज़ काशिवल ठीक है ऑग चंब data of इन कंसल्टेट इन हैद्रबाद ठीक है ते नेक्स्ट है मलाला यूसुफ जाई स्कॉलर्शिप एक्ट ये कौन से गवर्वर्मेंट ने पस किया यूएस गर्नेंट इंबस क्या है तो आप्शन आप लोगा इसलिए आप लोगा इन टीक मारती है तर नेक्स्ट है जापान यह भी बहुत इंपोर्टन यह साइन्स एंट टेक्नोलजी माना चाहिए था यहां पर दे दिया जो भी है जापान ने अब क्या करेंगे यह लोग सबसे पहला वुडेन सैटलाइट लांच करेंगे उन्होंने बोला है कब लांच करेंगे दोहजार तेश तक लांच करेंगे अभी कम करना स्टार्ट हो चुका है वहां पर वोडन सैटलाइट के लिए देन एक्स्ट है गाइडेड मिसाइल लांच रॉकेट सिस्टम यह जी एम एल आर्स जिसको हम लोग बोलते है ठीक है तो यह फट्य की पेंटिंग यी काँ पर है यह बहुत इंपोर्टेंट यासा अपर फॉल थे कह यह थिक यहां पर अपर हो क्या बोला है रुकिये वल्ट उन्जे स्नोन के पेंटिंग फांड इन इंडोनेशिया ठीक है इंडोनेशिया में आप लोगा पाया गया है देन नेक्स्ट है 1776 कमिशन रिपोर्ट रिलेस्ट वाई यू एस एकम कि यह पाकिस्तां को गांट किसीज़ के लिए पाकिस्तान को का नेक्स्ट रॉत एक और हम तो ड़ाउलेशिया पाफिक इंडेक्स तो इसमें और वर्ल्ट का सब पर आप मंस्तर अब से लियो में I TVs और आपका को दिया गया उसे जं़ पjin्छ 888 next है बि कैर गांजिन है कर दिया है इसके इसके पहले नहीं तरहने और दिए plot है क्रणि करेंगे यहीं इस चीज बोला है सहीद से कुसिटन की से से सही जी करेक। नेटी से नेके से स्वीन ऊपने में मतिती стेडियम का से लिखुञें थे उसी स्टेडियम का नाम चींद कर गया कर दिया है नरेंद्रमूदी इंस्ट स्टीडियम कर दिया गया है नेक्स्ट है science and technology science and technology में क्या बोल रहा है super app यह किस ने launch किया था टाटर डिजिटल ने launch किया था ते नेक्स्ट है सतर्क नागरिक यह भी mobile app जम्होन किस्मिर ने launch किया था टे नेक्स्ट है app development challenge जो NASA ने organize किया था उसके जो winner बने है वो भी इंडियन है उसका नाम क्या है आरिया जेन जी है ठीक है फोर्थ नमर कुस्टन एनाइसी इसको हम लोग बोलते है नेशनल इंफॉरमेटिक्स सेंटर इन्होंने इंस्टेंट मैसेजिंग एप एक लॉंच किया है उस मैसेजिंग आप का नाम क्या है सैंडेंज तो यह लाइजेस टेलिस्कोब यानकी वर्ल्ल्स लाज़ेस इंटो टेलिस्कोब बनाया जारा है कौन से प्रोजेक्ट के तहद यह बनाया जा Ooh एन औरशेलिय में यह बनाये जा रहे ह्आ सबसे बड़ा टेलिस्कोप बनाया जा रहा है और इस टेलिस्कोप से कि हम लोग युनिवर्स के में अलग से आप लोगा कोई भी सैटलाइट भीजने के जुरूत नहीं पड़ेगा इन हम लोग नीचे से ही पुरा युनिवर्स का सब कुछ वेसिलेशन कर सकते हैं नेक्स्ट से नासा ने अपना एक अलग से सैटलाइट भीजाएं कहांपर मार्स में भी जा है तो उस नाम के परसीवệcेंस रोवर्ल है can you परसिविरेंस लोगर किसने बेजा है नासर ने बेजा है कावे बेजा है मार्स में बेजा है ठीक है ते नेक्स्ट है फिनेंस मिनिस्टर निर्मा जी ने ये एक रांज किया है क्या है ये यूनियन बजट मोबाइल एप ये लांज किया है ते नेक्स्ट है दस इंडियन गूगल में जो गूगल मैप के टांस लिटरेशन फीचर से उसमें एड किया गया है कॉन स्किम ने मैं एड किया है यह दस इंडियन लाइज़ एड किया गया है ठीक है देन नेक्स है सीवी रड है डेवलप लेंडिंग यह सिस्टेम फर यू एवी जो भी है यह इतना इक्स पास्टेस्ट ग्रेंट टेक्नोलोजी सेंटर इन दे वर्ड देखिए यह वहला बहुत इंपर्टन यह क्या है अभी बैंगलूरू है इस लेवल में इंडिया आ चुका है इंडिया इंडिया कोमबैट ड्रोन सिस्टम यह किस ने डेवलप किया है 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 ठीक है तो हेल ने क्या डेवलप किया है उसका नाम है कैट्स बिलियां ठीक है cats तो cats का full founder बोले लेंगे तो क्या हो जाएगा combat air teaming system हो जाएगा ये बिल्ड करना चाहते हैं क्या एक science city बनाना चाह रहे हैं तो कहां पर बनाएंगे science city बनाना जाएगा डेहरादूल में जैसे कि science city definitely कहां पर गोलकात में आप लोगों को पता ही है next और एक science city बना जाएगा वो तेहरादूल में बना जाएगा अब यहां पर क्या है question ये books and authors से books and authors इसके पहले वाले मैं I think था नहीं तो वो सब में मैं आप लोगों का add करके दे दूगा और अलग से पीडिये बना दे दूगा तो यहां पर क्या है advantage India यह book लिखा है अन इंदिया दत्ता ने लिटिल book of encouragement यह दलाई लामा ने रिखा है उप विजो रम यह पीएस श्रीधर बिल्लाई ने लिखा है यह बिल गेट्स ने लिखा था एंड यह अलग से इंपोर्टन हो जाएगा यह आर ग्रीधर ने लिखा है वोल्ड एकोनोमिक लीग टेवल एक जो होता है उसमें इंडिया के रैंक किसक के नीचे आ गया है इंडिया के रैंक में आ गया है इंडिया के रैंक के रैंक में आ गया है यह बांगलादेश का जो इंडिपेंडेंस ते हैं 26th of March बोलता है जिसको तब आप लोगा चालो होगा यानि की चालो हो चुका है आज के रेट में इंडिया का सबसे Украї मानिफेक्टरेंग रहा है बनाया जारह है भी, बना नहीं है बनाया जा रहा है नेकिस नेच्टनल मीटरोलोजिकल कॉंपलेव 2021 यह जो इसका थीम है यह क्या है आप लोगा मीटरोलोजी फॉर दे इंक्लूसिव ग्रूट अप दे नीशन यह है क्या चीज है और यहां पी बारा या तेरा ग्यारा बनाया हूं और भी मैं इसमें एड करके आप लोगो पीडिएफ तो भी दे दिया है और भी जब एड कर लूगा तो इसमें देख लिए संप्रीती कौन-कौन साइब इंडिया के साथ कौन करता है bangladesh करता है तो यहां पर आप लोग पुरा कम्लीट हो गया है और यह सब तो जो लोग बाहर के वाले स्टुएंट से उन लोग लिए और आज के वीडियो के लिए इतना ही रहें जिए नेक्स्ट आप लोग का कल वीडियो आपस प्रवाइड करूंगा वह फैबररी का होगा आप लोग ज हमाल से पाइड करने क्या समया है तो जो जूश आप लोग एक्सरा आड करने पड़ेगा जो जो घूलम का इस नोट में था नहीं उस टीम लेlगेगा को मैंने बताए संडे को मिल जाएगा तो आप लोग पैनिक मत किजिए संडी को जब आप मैं मैं आप लोगों को प्रोवाइट कर दूँगा देन उसका फिर भी आप लोगों के पास हाथ में रहेगा च्छह दिन में क्या आप लोग को नहीं होगा आरम से अप लोग से कंप्लीट हो जाएगा कि आप लोग अगर इंफ्लेशन कम हो तो कौन सा चीज आप लोग बढ़ेगा या कमेगा ऐसे के कुश्चन पूज आते हैं तो उसमें आप लोग समझने का चीज है तो इकनोमिस का नोट्स देने से स्रिफ नहीं होगा एकनोमिस का मैं आप लोग क्लास कर वाँगा छे दिन र के ऊपर आप लोग का यह फाइब यह प्लैनिंग वाला भी अच्छी तरसे हो चुका है तो यहीं से अब आप लोग का यह नोट दे दूगा ट्वेज का जोन होगा ठीक है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही रहने दीजिए और जो भी कुछ आप लोगा डाउट है पु कोमेंट में या वाट्साप ग्रूब में तो आज की वीडियो के लिए इतना ही प्रेंज देट सो थेंक यू